पाकिस्तान cricket में किए गए कई बड़े बदलाव। जब से पाकिस्तानी टीम वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जगह नहीं बना पाई है, तब से PCB में बदलाव का दौर जारी है। हमने देखा कि पाकिस्तान के जो चीफ सिलेक्टर थे इंजमामुल हक, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। फिर बाबर आजम को कप्तानी छोड़ने के लिए मजबूर किया गया और अब पाकिस्तान cricket बोर्ड ने अपने हेड कोच Mickey Arthur को, बैटिंग कोच और फील्डिंग कोच को उनके पद से हटा दिया है।
बिल्कुल सही कहा श्वेता, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 बहुत करीब है, बहुत कम टाइम रह गया और ऐसे में पाकिस्तान cricket बोर्ड ने लिया है बहुत बड़ा decision. Head coach Mickey Arthur, batting coach Andrew Puttick, fielding coach Grant Bradburn, इन तीनों को ही पाकिस्तान cricket बोर्ड ने निकाल दिया है। इनके कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया पाकिस्तान cricket बोर्ड ने और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 से पहले बहुत बड़ा डिसीजन है। ऐसे में पाकिस्तान cricket बोर्ड के जो डायरेक्टर है मोहम्मद हफीज, ऐसा कहा जा रहा है कि वही अब कोच करने वाले हैं पाकिस्तान की टीम को।
बिल्कुल ध्रुव, मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि जब भी पाकिस्तान cricket टीम किसी दौरे पे जा रही है या कोई टूर्नामेंट खेल रही है और वहां पे हार के आ रही है तो मैनेजमेंट में बदलाव करने से क्या फायदा होगा जब आपके प्लेयर्स ही परफॉर्म अच्छे से नहीं कर पा रहे। हमने देखा कि एशिया कप से ही पाकिस्तान cricket टीम का डाउनफॉल जो है वो जारी है। एशिया कप में इंडिया से आ रहे, फिर उसके बाद रिकवर ही नहीं कर पाए। फिर ओडीआई वर्ल्ड कप खेलने भारत आए, वहां भी कुछ खास प्रदर्शन उनका नहीं रहा। उसके बाद से अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज खेली, वहां भी कुछ खास नहीं कर पाए। शान मसूद थे कप्तान, वहां पे कोई भी ढंग का प्लेयर नहीं था, कोई भी मतलब किसी ने भी अच्छी तरीके से परफॉर्म ही नहीं किया। शान मसूद ने भी इतनी अच्छी कोई कप्तानी पारी नहीं खेल के दिखाई, ना ही बाबर आजम। बाबर आजम तो बिग फ्लॉप है एशिया कप से लेके अभी तक। बस जो नेपाल के खिलाफ उन्होंने मतलब कि जो एक सेंचुरी लगाई थी, शायद एक सौ इक्यावन, एक सौ पचास रन की जो पारी खेली थी, उसके बाद से फिर मैंने नहीं देखी कि कभी भी कोई अच्छी पारी बाबर आजम ने खेली हो।
बिल्कुल सही कहा श्वेता, बदलाव करना गलत नहीं है, लेकिन बदलाव से पॉजिटिव इंपैक्ट नहीं दिख रहा है पाकिस्तान की टीम की तरफ से।
बिल्कुल
बाबर आजम के बाद शान मसूद को बना दिया था टेस्ट में कप्तान और ऐसे में प्रॉपर फेलियर दिखाया है शान मसूद ने भी। ऑस्ट्रेलिया से 3-0 सीरीज हार के आए हैं, कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा शर्मनाक बात है। जब आप बात करते हैं कि आपका बेस्ट बॉलिंग यूनिट है, ऑस्ट्रेलिया में बॉलर्स को फायदा मिलता है, कहीं ना कहीं फेवरेबल कंडीशन होती है बॉलर्स के लिए, लेकिन वहां पर भी पाकिस्तान कुछ खासा प्रदर्शन नहीं दिखा पाई। कल अनाउंसमेंट हुई थी कि शाहीन शाह अफरीदी कप्तान है टी ट्वेंटी आई के, अनाउंसमेंट हुई थी मोहम्मद रिजवान की कि मोहम्मद रिजवान होंगे वाइस कप्तान। अब ऐसे में कप्तान नए होंगे, वाइस कप्तान नए होंगे और कोच भी नए होंगे। अब पाकिस्तान टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ जो टी ट्वेंटी आई सीरीज खेलने वाली है वहां पे कैसा परफॉर्मेंस दिखाती है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इस साल है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 और इतने सारे चेंजेस पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव रहेंगे, एक अच्छा इंपैक्ट लाएंगे या नेगेटिव इंपैक्ट लाएंगे टीम में, ये देखने वाली बात रहेगी और इसकी एक बेटर पिक्चर हमें न्यूजीलैंड सीरीज में दिखी जाएगी।
बिल्कुल, जहां पे हम देख रहे हैं कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए सारी टीमें जो है वो तैयारियों में जुट गई हैं। चाहे आप इंडिया को देख लीजिए, ऑस्ट्रेलिया को देख लीजिए, इंग्लैंड को देख लीजिए, हर तरफ क्या हो रहा है कि प्लेइंग इलेवन में चेंजेस किए जा रहे हैं, स्क्वाड में चेंजेस किए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान एक लौती ऐसी टीम है जिनके मैनेजमेंट भी चेंज किए जा रहे हैं। मतलब कि कभी उनके बैटिंग कोच चेंज जाते हैं, कभी चीफ सिलेक्टर चेंज जाते हैं, कभी हेड कोच चेंज हो जाते हैं। तो ऐसे करने से काम नहीं चलेगा। आप अपने प्लेयर्स को, अगर आपके पास प्लेयर्स अच्छे नहीं है तो बहुत सारे डोमेस्टिक में भी ऐसे प्लेयर होते हैं जो बहुत अच्छा खेल सकते हैं इंटरनेशनल cricket, आप उन्हें मौका दीजिए। मतलब हमने देखा कि रिजवान ने एक लास्ट का जो टेस्ट मुकाबला खेला था, वो जो लास्ट की इनिंग थी शायद उसमें अच्छा परफॉर्म किया था, उसके बाद से फिर किसी भी मतलब बल्लेबाज ने कोई ढंग का परफॉर्म ही नहीं किया।
बिल्कुल।
तो ये थोड़ा सा निराशाजनक है कि आपके पास प्लेयर्स हैं लेकिन उनकी परफॉर्मेंस आ नहीं पा रही है। अब ये किसकी गलती है, प्लेयर्स की गलती है या फिर कप्तान ही अच्छे से मोटिवेट नहीं कर पा रहे, ये समझ नहीं आ रहा है कि क्या प्रॉब्लम है पाकिस्तान cricket टीम में।
बिल्कुल सही कहा श्वेता, और अब बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि शाहीन शाह अफरीदी और रिजवान एज अ कैप्टन ही एज अ प्लेयर भी कैसा परफॉर्म करते हैं, क्योंकि कप्तानी के साथ प्रेशर भी आता है। तो क्या कप्तानी के प्रेशर से शाहीन शाह अफरीदी का परफॉर्मेंस खराब हो जाता है? क्योंकि हमने देखा है ओडीआई वर्ल्ड कप में जब पाकिस्तान टीम स्ट्रगल कर रही थी, वहां शाहीन शाह अफरीदी इकलौते जो वहां शाहीन शाह अफरीदी इकलौते थे जो आउट परफॉर्म कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं शाहीन शाह अफरीदी का कंट्रीब्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है पाकिस्तान की टीम में। तो क्या कप्तानी प्रेशर लाता है शाहीन शाह अफरीदी की परफॉर्मेंस में, यह भी देखने वाली बात रहेगी। और इसीलिए हम कह रहे हैं कि न्यूजीलैंड के खिलाफ जो सीरीज है टी ट्वेंटी आई की पाकिस्तान की, बहुत क्रूशियल है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए भी।
बिल्कुल, क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले पाकिस्तान के पास बस यही पांच मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज बची हुई है टी ट्वेंटी की। उसके बाद से अगर देखा जाए तो कोई और भी है नहीं इनके पास कोई ऐसी सीरीज। तो ये सीरीज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिहाज से पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है।
हाँ जी।
इसमें ही पाकिस्तान अपनी टीम कॉम्बिनेशन वगैरह बिठा सकती है, किस प्लेयर को प्लेइंग इलेवन में शामिल करना है, किसे नहीं शामिल करना है। और इसमें मुझे लगता है कि शायद इस दौरे में थोड़ा सा पॉजिटिव कुछ हो जाए पाकिस्तान के लिए। बाकी आपका इस पूरे मुद्दे पे क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।